हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बनाने वाले हैं हरे चने की बहुत ही टेस्टी recipe. पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, बिल्कुल यूनिक तरीके से तो एकदम डिफरेंट बहुत ज़्यादा आ रहे हैं। तो आज हम बनाने वाले हैं उन्हीं की कुछ unique recipe. अगर आप एक ही तरीके से चने की सब्ज़ी खाकर बोर हो चुके हैं तो आप इस तरीके से बना सकते हैं। तो हमने ले लिए हैं एक कटोरी चने, हरे चने हमने छील लिए हैं इनको। तो देखिए अच्छे आ रहे हैं, अभी विंटर है और इनका आना बहुत ज़्यादा रहता है। तो आप इस तरीके से इनकी recipe बहुत ही हेल्दी भी होते हैं ये। चलिए हम बनाते हैं। तो इनको हमें बारीक पीस लेना है। देखिए तो हमने एक कटोरी लिए हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है इसकी सब्ज़ी, कई तरीके की बनाई जाती है। तो आज हम इनकी कुछ अलग तरीके से सब्ज़ी बना करके बताएँगे। तो जिसके लिए हमने लिया है अदरक का टुकड़ा और दो हरी मिर्ची, इनको हमने बारीक पीस लिया है। देखिए तो इसको हमने मिक्सी में नहीं पीसा है, इसको हमने जो सिलबट्टा होता है उसमें पीसा है, जिससे ये ज़्यादा इनमें पानी ना आए, क्योंकि बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं किया है हमने, सिर्फ ऐसे ही धो के बस इनका पानी निकाल के इनको पीस लिया है। तो बिल्कुल पानी नहीं रहने देना है। अब इसमें डालेंगे नमक, लाल मिर्ची पाउडर, गरम मसाला पाउडर और धनिया पाउडर। इन सब मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे। हमने ऑलरेडी हरी मिर्ची डाली हुई है तो हमने लाल मिर्ची की मात्रा कम की है। तो इन सब मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे और पानी बिल्कुल ऐड नहीं करना है। अगर आपको ये डो थोड़ा सा पतला लगे या गीला लगे कि पानी सा है, क्योंकि नमक बाद में ही डालें, नहीं तो ये पानी छोड़ने लगेगा। और इसका हम थोड़ा सा इस तरीके से ले लेंगे और एक बॉल्स बना लेंगे। इस तरीके से हमें बॉल बना लेनी है। और अगर आपको गीला लग रहा है तो इसमें आप बेसन ऐड कर सकते हैं, बेसन आटा आप जो भी चाहें वो ऐड कर सकते हैं। और देखिए इसी तरीके से हम बिना बेसन के, बिना उसके ऐसे ही इसकी बॉल्स बना लेंगे। और देखिए इस तरीके से बना लेनी है। तो हमने ऑयल पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया था, एक चम्मच डेढ़ चम्मच के करीब हमने ऑयल लिया है। तो बस अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब जो हमने चने चने लिए हैं, हरे चने पीस के, उनकी इस तरीके से बॉल्स बना के हम इसमें डालते जाएंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम ही करना है, क्योंकि हमें ये अच्छे से क्रिस्पी सेकने हैं। तो बस इस तरीके से हम बॉल्स बना के इसमें डालेंगे। बहुत ही बढ़िया recipe है और बहुत ही टेस्टी है। तो आप इस तरीके से बना सकते हैं, क्योंकि जो हरे चने के nimona होते हैं वो कई कई बार बना के खाए होंगे, लेकिन इस तरीके से आपने नहीं बना के खाए होंगे। तो आप कुछ इस, इस तरीके से भी बना सकते हैं। बहुत ही फटाफट बन के तैयार हो जाती है, ज़्यादा समय नहीं लगता है। तो देखिए इस तरीके से हम बॉल्स बना लेंगे और गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम ही रखना है। और देखिए हमारी बढ़िया से बॉल्स बन चुकी हैं। तो इनको बस हम इसी तरीके से हिला देंगे, जिससे इन ऊपर भी ऑयल आ जाए गरम और वो अच्छे से सिक जाए। और देखिए हमारे एक तरफ से सिक चुके हैं, तो इस तरीके से हम उलट पुलट करके सेक लेंगे। थोड़ा सा शेप चेंज होगा, आप चाहें तो इनको स्टीम भी कर सकते हैं। अगर आपको फ्राई नहीं करना है तो आप स्टीम करके भी इनको बना सकते हैं। बहुत ही इजी है।
तो बस इस तरीके से हम इनको उलट पुलट करके सेक लेंगे अच्छे से और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो टू मीडियम ही रखना है, जिससे ये अच्छे से सिक जाए। क्योंकि इनमें कुछ भी हमने ऐसा नहीं डाला है जिससे ये थोड़े से चपटे हो गए हैं, इनका शेप थोड़ा सा लेकिन बढ़िया है। इसी तरीके से आप कोई भी शेप दे सकते हैं, इनका ज़रूरी नहीं है कि आप इसी तरीके से बनाएँ। और देखिए अच्छे से सिक चुके हैं, हमने बिल्कुल लो टू मीडियम पर ही सेके हैं। अब इनको हम निकाल लेंगे। बहुत ही आसान है और इनमें बिल्कुल भी ऑयल नहीं भरता है। तो देखिए अब हमने ली है प्याज, लहसुन, अदरक और हरी मिर्ची, इनको हम बारीक चॉप कर लेंगे। और देखिए हमने बारीक चॉप कर लिया है, तो हमने बारीक चॉप करके प्याज, लहसुन, अदरक लिया है। आप चाहें तो इनको पेस्ट बना सकते हैं। टमाटर को भी इसी तरीके से हम चॉप कर लेंगे। आप अगर इन सबका पेस्ट बनाना चाहते हैं तो पेस्ट बना लीजिए, इससे क्या होगा, थोड़ा सा जल्दी हो जाएगा। और देखिए हमने बारीक चॉप कर लिया है, तो गर्म ऑयल हो चुका है, उसी सेम पेन में हम सब्जी बनाएंगे। तो हमने एक डोड़ा लिया है, तेज़पत्ता, जीरा अच्छे से चटकने देंगे और जो बारीक प्याज चॉप करके रखा हुआ तो उसको ऐड कर देंगे और चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। अब हमने ली है हींग, हींग हम ऐड करेंगे। हींग बहुत बढ़िया टेस्ट आता है, डाइजेशन के लिए भी अच्छी होती है, तो इसको हम ऐड करेंगे और चलाते हुए प्याज को अच्छे से भून लेंगे। प्याज अच्छे से देखिए भुन भुन चुकी है, बढ़िया सॉफ्ट हो चुकी है। तो अब हम ऐड कर देंगे इसमें टमाटर जो हमने बारीक चॉप करके रखे हुए थे। इनको अच्छे से चलाते हुए भून लेंगे और गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम ही रखना है। तो अब इसमें ऐड कर देंगे हम नमक। नमक से जल्दी टमाटर पक जाएंगे, तो टेस्ट के अनुसार हमने नमक ऐड कर दिया है। और अब लेंगे धनिया पाउडर लगभग दो चम्मच भर के, यानी कि जो बड़ी चम्मच है उसको हमने भर के लिया है एक चम्मच। तो देखिए लगभग करीब दो चम्मच है छोटी चम्मच से। और हाफ टेबल स्पून लगभग हमने लाल मिर्ची पाउडर लिया है, एक चम्मच गरम मसाला पाउडर लिया है और हाफ यानी कि टू पिंच लगभग हमने हल्दी पाउडर लिया है। और अब लेंगे हम काश्मीरी लाल मिर्च, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। तो थोड़ा सा हमने कलर के लिए काश्मीरी लाल मिर्च ऐड की है। तो इन सब मसालों को अच्छे से पका लेंगे चलाते हुए। बहुत ही बढ़िया बनती है इस तरीके से सब्जी। और चने की, हरे चने अभी इस समय उनका सीज़न भी चल रहा है, तो बहुत ज़्यादा हरे चने आ रहे हैं, तो इस तरीके से आप बना सकते हैं। तो बस हमारे देखिए अच्छे से मसाले पक चुके हैं, ऑयल छोड़ने लगे तो अच्छे से मसाले पक चुके हैं लगभग। तो देखिए हमारे मसाले बिल्कुल बढ़िया से तेल छोड़ चुके हैं और बढ़िया पक चुके हैं। तो अब इसमें ऐड कर देंगे हम जो बॉल्स हमने बना के रखी थी हरे चने की, उनको ऐड करेंगे इसमें मसाले में।
और अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे इनमें अच्छे से मसाला आ जाए। और देखिए अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। थोड़ी देर के लिए हमने ऐसे ही छोड़ दिया था इनको। देखिए तो अच्छे से मिक्स हो चुके हैं मसाले में। तो अब इसमें ऐड कर देंगे हम पानी। तो लगभग हमने डेढ़ कटोरी पानी लिया है इसमें। आप जितनी ग्रेवी रखना चाहते हैं उतनी आप हिसाब से पानी इसमें डाल दें। तो बस अब चलाते हुए इनको हम हाई फ्लेम कर देंगे। पकने के जब ये उबलने लगेंगे तो हम लो टू मीडियम रख देंगे। तो देखिए सब्ज़ी हमारी लगभग चार से पाँच मिनट पकते हुए हो चुके हैं। लो टू मीडियम पर पकाया है। और देखिए एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट हमारे जो बॉल्स हैं वो बने हैं, बढ़िया सब्ज़ी बनी है, एकदम सॉफ्ट है, बिल्कुल टाइट नहीं है, बहुत ही बढ़िया बनते हैं। आप बिल्कुल बिल्कुल खाने में एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट बनेंगे। तो इस तरीके से आप बना लीजिए। और देखिए हमारी सब्ज़ी पक के तैयार हो चुकी है। तो इसमें हमने सब्ज़ी मसाला ऐड कर दिया है। आप कोई सा भी मसाला घर का होममेड ऐड कर सकते हैं, डाल सकते हैं आप जो चाहें। तो देखिए हमने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है, सब्ज़ी पक चुकी है। तो कटा हुआ धनिया ऐड करेंगे इसमें, अच्छे से मिक्स कर देंगे। और देखिए कितनी बढ़िया हमारी टेस्टी सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। और देखिए एकदम फटाफट से बनके तैयार हो जाती है। तो इस तरीके से आप hare chane ki sabji बना सकते हैं। देखिए एकदम लाजवाब हमारी सब्ज़ी बनके तैयार है। इस तरीके से आप बिल्कुल फटाफट से बना लीजिए, बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाती है, ज़्यादा समय नहीं लगता है। तो अगर आपको हमारी recipe पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे अगली recipe में कुछ नया लेकर के, तब तक के लिए बाय बाय।